बलिवुट सूपरस्टार सल्मान खान की फिल्म बजरंगी भाईजान ने अपनी रिलीज के बाद से चीन में 150 करोड रुपए से अधिकी कमाई कर ली है भारत में दो साल पहले रिलीज हुई बजरंगी भाईजान चीन में इस साल दो मार्च को रिलीज हुई चीनी बॉक्स आफिस पर रिलीज होने वाली यह सल्मान की पहली फिल्म है चीन में आमिर खान की फिल्में काफी लोग प्रिय रही है बजरंगी भाईजान के निर्माताओं की और सिज्जारी बयान के मताबिक फिल्म विदेशी बाजार में अच्छी कमाई कर रही है एक ऐसे व्यक्ति की कहानी है जो भारत में गुम हुई पाकिस्तानी लड़की को सीमा पार ले जाकर उसके देश पहुंचाता है फिल्म में बालकलाकार हरशाली मलहोतरा, अभिनेत्री करीना कपूर खान और नवाजुदीन सिद्धी की खास भूमिकाओं में है बजरंगी भाईजान ने चीन में अपनी रिलीज के पहले ही दिन 18 करोर रुपए की कमाई की थी चीनी बॉक्स ओफिस के मताबिक बजरंगी भाईजान ने चीन में आमिर खान की दंगल की पहले दिन की कमाई को पचार दिया हाला कि बजरंगी भाईजान की कमाई हाल ही में रिलीज हुई आमिर खान की फिल्म सीक्रेट सुपरस्टार से कम है जिसने चीन में रिलीज के पहले दिन 40 करोर रुपए की कमाई की थी